हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल finerecipes में। आज हम बनाएंगे POTATO rings. अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आती है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस करें और ऑल सेलेक्ट करें, जिससे आपको हमारी सारी वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। Like, कमेंट, शेयर जरूर करें। इसके लिए हम पांच उबले हुए आलू लेंगे, जिनको हम कस लेंगे। आलूओं को हमने कस लिया है। अब इसमें हम आधा चम्मच नमक डालेंगे, दो हरी मिर्च कटी हुई डालेंगे, एक चम्मच चिली फ्लेक्स डालेंगे, चार चम्मच कॉर्नफ्लोर डालेंगे, हरा धनिया डालेंगे और इसको हम मिलाएंगे। आलूओं को हम इसमें अच्छे से मिलाएंगे। आलू अगर हमारे अच्छे से बाइंड नहीं हो रहे हैं तो हम इसमें एक चम्मच कॉर्नफ्लावर और डाल सकते हैं। आलूओं को हमने अच्छे से बाइंड कर लिया है। अब इसके अंदर हम एक चम्मच तेल डालकर इसको मिलाएंगे। आलू का डो हमारा तैयार हो गया है। अब इसके हम रिंग्स बनाएंगे। रिंग्स बनाने के लिए हम डो को बेलेंगे। डो को बेलने के लिए हमने बेलन पर तेल लगा लिया था। डो को हम मोटा ही रखेंगे, जिससे कि हमारे रिंग्स आसानी से बन जाएं। एक कटर की सहायता से हम रिंग्स को काटेंगे। अगर आपके पास कटर ना हो तो आप कटोरी से भी इसको काट सकते हैं। अब हम इसके बीच में एक होल करेंगे।
आप इसके लिए कोई भी ढक्कन का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम साइड के डो को हटाएंगे। रिंग्स के बीच में से भी हम डो को निकालेंगे। इसी तरह हम बाकी रिंग्स भी तैयार कर लेंगे। रिंग्स हमने तैयार कर ली हैं। अब इसको हम डीप फ्राई करेंगे। एक कढ़ाई लेंगे, उसमें हम तेल को गरम करेंगे। तेल को हमने मीडियम फ्लेम पर गरम कर लिया है। अब इसमें हम रिंग्स को डालेंगे। रिंग्स को हम ऐसे ही फ्राई होने देंगे, ये अपना आप ही ऊपर आएंगे। रिंग्स हमारे तेल में ऊपर आ गए हैं। अब इसको हम पलटेंगे। मीडियम फ्लेम पर रिंग्स को ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। रिंग्स हमारे ब्राउन हो चुके हैं। अब इसको हम कढ़ाई से बाहर निकालेंगे। सारे रिंग्स को हमने बाहर निकाल लिया है। अब इसको हम सर्व करेंगे। रिंग्स को हमने सर्व कर दिया है। रिंग्स हमारे बहुत क्रिस्पी बने हैं। आप इनको जरूर बनाकर खाएं। बनकर तैयार है हमारे potato rings.